अगर आप Tarot में Occult में अपना करियर बनाना चाहते हैं या फिर अदरवाइज़ भी आपका बहुत इंटरेस्ट है, आप सीखना चाहते हैं, we have a tarot certification course जिसमें A to Z about tarot आपको सीखने को मिलेगा। अपनी इस जर्नी को कैसे आप फर्दर लेकर जा सकते हैं ये भी इस कोर्स में कवर्ड है। और अगर इसी से ही रिलेटेड कोई भी सवाल, कोई भी डाउट आपके मन में आता है, आप स्क्रीन पे दिए गए नंबर पे हमें व्हाट्सएप कर सकते हैं, अपने डाउट्स को क्लियर कर सकते हैं। हेलो एवरीवन, मैं हूं kiran shahppuri और ये है आप लोगों के लिए कमिंग वीक का साप्ताहिक राशिफल। ये ट्वेंटियथ मई से लेकर ट्वेंटी सिक्स मई तक की आपकी Tarot Readings हैं, Tarot प्रिडिक्शंस हैं और इस वीडियो में सभी साइंस के साप्ताहिक राशिफल हैं। नीचे डिस्क्रिप्शन में आपके साइन या फिर आपकी राशि के सामने टाइम स्टैम्प है, आप उस पर क्लिक करेंगे तो डायरेक्टली आपकी रीडिंग आ जाएगी। और बहुत सारे लोगों का सवाल होता है कि मैम इस रीडिंग को हम किस साइन के हिसाब से देखें, तो Tarot Reading को आप किसी भी साइन के हिसाब से देख सकते हैं, फिर चाहे वो आपका लगन हो, नाम के हिसाब से राशि हो, आपका मून साइन हो या फिर आपका सन साइन हो। तो चलिए जी शुरू करते हैं कमिंग वीक का साप्ताहिक राशिफल। चलिए Aries, आप लोगों के लिए देखें कि कमिंग वीक क्या लेकर आ रहा है, क्या एनर्जीज हैं। तो प्रोफेशनल फ्रंट के लिए आप लोगों के लिए कार्ड है the sun reverse. Sun tarot में सबसे अच्छा कार्ड माना जाता है क्योंकि सन देखिए कहीं सक्सेस को रिप्रेजेंट करता है, विक्ट्री को रिप्रेजेंट करता है, क्लैरिटी को रिप्रेजेंट करता है, बहुत ज़बरदस्त एक कॉन्फिडेंस को भी रिप्रेजेंट करता है। और रियल लाइफ में भी हमने देखा है जब सन आता है तो अंधेरा गायब होता है, कहीं हर चीज़ क्रिस्टल क्लियर दिखती है, एक अलग सी ऊर्जा, एक अलग सी एनर्जी हम महसूस करते हैं क्योंकि सन अपने साथ रेडियंस लेकर आता है, लाइट लेकर आता है। और इस वीक कहीं कुछ ऐसा ही आपके प्रोफेशनल फ्रंट के लिए रहता हुआ दिख रहा है, जहाँ पे पीछे अगर कुछ भी इश्यूज थे, मसले थे, वो सॉल्व होते हुए दिख रहे हैं या फिर उनका एक हल आपको मिलता हुआ दिख रहा है, सक्सेस विक्ट्री आपको मिल रही है या फिर आपको ऐसा लग रहा है कि अब मिल जाएगी। ओवरऑल एक हैप्पीनेस जॉय रहती हुई दिख रही है क्योंकि आप लोगों के लिए सन का कार्ड रिवर्स है तो ये सब चीज़ें रह रही हैं, लेकिन इनके साथ एक मिसिंग फीलिंग भी रहती हुई दिख रही है। होता है ना कभी-कभी हम बड़े खुश होते हैं लेकिन अपने फ्रेंड्स को बोलते हैं कि you know सब कुछ जैसा मैंने चाहा था वैसे हो गया, बड़ी एक खुशी भी हो रही है पर पता नहीं क्यों you know कोई चीज़ बॉदर कर रही है, या फिर सक्सेस मिल गया जिस तरीके से आपने चाहा था उस तरीके से नहीं मिला, या फिर आपको ऐसे लग रहा है कि सक्सेस मिल जाएगा लेकिन अभी मिला नहीं है। तो जो भी चीज़ें मेरे माइंड में आई मैंने आपको कहा, तो इस तरीके की एक मिसिंग फीलिंग रह सकती है, लेकिन ओवरऑल प्रोफेशनल फ्रंट से रिलेटेड ये वीक ठीक ठाक या फिर बढ़िया रहता हुआ दिख रहा है। एंड पर्सनल फ्रंट के लिए आप लोगों के लिए एस ऑफ सोर्ड्स का कार्ड है और ये कार्ड कहता है कि बहुत डिटैचमेंट के साथ लॉजिकली माइंड से आप अपने पर्सनल फ्रंट में चीज़ों को डील कर रहे हैं। अब देखिए इन्हीं एनर्जीज़ के लिए सब Aries के लिए डिफरेंट रीजंस रहेंगे। कुछ के लिए हो सकता है कि पीछे आप बहुत इमोशनल हुए, सेंटिमेंटल हुए और इन the process आप बहुत हर्ट भी हुए और इस वीक आपको ऐसा लग रहा है कि बस बहुत हो गया, ये अटैचमेंट ना किसी भी चीज़ से ज़रूरत से ज़्यादा नहीं रखनी है। मैं ये नहीं कह रही कि आप डिटैच हो जाएंगे, क्योंकि देखिए वो तो पॉसिबल ही नहीं है, हम ह्यूमन बीइंग्स हैं, जिस दिन डिटैच हो गए उस दिन तो फिर साधु संत बन जाएंगे, और सब तो साधु संत बनेंगे नहीं। सिर्फ you know यहाँ पर मेरा कहने का मतलब ये है कि अगर आप पीछे बहुत ज़्यादा अटैच हो रहे थे तो कहीं एक डिटैचमेंट आप लाना चाह रहे हैं या फिर एक डिटैच्ड अटैचमेंट आप रखना चाह रहे हैं, और कहीं माइंड से अगेन मैं कहूँगी चीज़ों को डील कर रहे हैं, एक क्लैरिटी आती हुई दिख रही है। कुछ भी इश्यूज मसले हैं तो उसके लिए एक फाइटिंग स्पिरिट भी आप रखते हुए दिख रहे हैं। तो ऑल इन ऑल देखिए पर्सनल फ्रंट ठीक ठाक रहता हुआ दिख रहा है, क्योंकि ये सोर्ड का कार्ड है, छोटे मोटे चैलेंजेस रह सकते हैं, लेकिन साथ ही साथ ये कार्ड कहता है कि अगर आपने फाइटिंग स्पिरिट रखी तो डेफिनेटली आपको विक्ट्री मिलेगी, सक्सेस मिलेगी। अब देखिए फाइटिंग स्पिरिट रखने का मतलब नहीं है कि आप अपने लव्ड वन से फाइट करें। मुझे लगता है कि सबसे ज़्यादा हमें फाइट करने की ज़रूरत होती है अपने नेगेटिव थॉट से, अपने नेगेटिव बिलीफ सिस्टम से, अपनी you know उन आवाज़ों से, सेल्फ टॉक से जो हमें परेशान करती हैं। अगर हमने इनसे फाइट कर लिया, इनके ऊपर विजय हासिल करी, तो यकीन मानिए ज़िंदगी में कभी हम फेल नहीं होंगे। तो इस चीज़ का ख्याल आप पर्सनल फ्रंट में रखें। और प्रोफेशनल फ्रंट में तो मैंने आपको कहा ही कि एक हैप्पीनेस जॉय है, लेकिन साथ ही साथ मिसिंग फीलिंग भी है। एंड इन जनरल या फिर गाइडेंस से आप लोगों के लिए डिटैच का कार्ड है। तो देखिए जो मैं आपको अभी कह रही थी वही आप लोगों के लिए गाइडेंस का कार्ड भी मैसेज दे रहा है कि एक डिटैच्ड अटैचमेंट के साथ अगर आप चीज़ों को डील करते हैं, अगर आप जो चीज़ें आपको सर्व नहीं कर रही हैं उनको let go करते हैं, जो चीज़ें आपकी लाइफ में आने के लिए welcome हैं, आने के लिए रेडी हैं, उनको welcome करते हैं, तो इस वीक की एनर्जीज़ को आप और बेहतर करेंगे। पर्सनल फ्रंट में हमने देखा कि आप ऐसी एनर्जीज़ में या तो रह रहे हैं या फिर रहने की कोशिश है, और अगर प्रोफेशनल फ्रंट में भी ऐसी ही एनर्जीज़ में आप रहते हैं तो फिर से कहूँगी इस वीक को आप और बेहतर करेंगे। एंड Astrology से आप लोगों के लिए स्कॉर्पियो साइन का कार्ड है। इसके हिसाब से जो भी समुद्र के रंग होते हैं, सी ग्रीन, सी ब्लू, वो आप लोगों के लिए लकी रहेंगे। एंड सिग्निफिकेंट डे आप लोगों के लिए होगा ट्यूसडे। तो ये था एरीज आप लोगों के लिए कमिंग वीक का साप्ताहिक राशिफल। और नीचे मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएं कि ये कितना आपके साथ रेजोनेट किया, कितना आप कनेक्ट कर पाए। तो चलिए Taurus आप लोगों के लिए देखें कि कमिंग वीक क्या लेकर आ रहा है, क्या एनर्जीज हैं। तो प्रोफेशनल फ्रंट के लिए आप लोगों के लिए कार्ड है नाइट ऑफ पेंटिकल्स रिवर्स। और ये कार्ड कहता है कि इस वीक स्पेसिफिकली प्रोफेशनल फ्रंट में आप किसी चीज़ को लेकर थोड़ा सा अड़ते हुए, थोड़ी सी ज़िद पकड़ते हुए दिख रहे हैं। होता है ना कभी-कभी हमें लगता है कि जब तक ये काम नहीं होगा ना तब तक मैंने आगे नहीं बढ़ना है, या फिर एक्शन इनिशिएटिव्स नहीं लेने हैं, या फिर you know जब तक हंड्रेड परसेंट एक श्योरिटी नहीं मिलेगी मैंने कुछ और करना ही नहीं है या फिर उस डायरेक्शन में नहीं जाना है, तो कहीं इस तरीके की एनर्जीज रहती हुई दिख रही हैं। ओवरऑल के लिए थोड़े से ज़िद्दी, थोड़े से स्टबन, थोड़े से फिक्सेटेड, थोड़े से रिजिड आप होते हुए दिख रहे हैं। और हो सकता है कि कोई अच्छी अपॉर्चुनिटी अगर आए भी तो आप नहीं ले रहे हैं अपनी ज़िद, अपनी फिक्सेटेड थिंकिंग की वजह से। तो यहाँ पर मैं आपको यही बोलूँगी कि सेफ, सिक्योर होके आगे बढ़ना बहुत अच्छी बात होती है, लेकिन जब हम ओवर you know rigid हो जाते हैं चीज़ों को लेकर, तब हम कहीं अच्छी अपॉर्चुनिटीज़ को ना तो देख पाते हैं, ना समझ पाते हैं और हम कहीं उनको मिस करते हैं, आगे चल के परेशान होते हैं। तो देखिए कार्ड की तरफ से आपके लिए यही मैसेज रहेगा कि थोड़ी सी एक फ्लेक्सिबल अप्रोच रखें, बहुत ज़्यादा फिक्सेटेड रिजिड किसी चीज़ को लेकर ना हो और पैसे को थोड़ा सा वाइजली स्पेंड करें, क्योंकि जब भी, भी पेंटिकल्स का कार्ड रिवर्स आता है तो चांसेस होते हैं कि आपके हाथ से पैसा जाए। आपके हाथ से पैसा जाने का मतलब खर्चा होगा। एंड कुछ के लिए हो सकता है कि पेमेंट डिले हो सकती है या फिर मनी पैसे से रिलेटेड छोटे मोटे इश्यूज, छोटे मोटे मसले रह सकते हैं। एंड पर्सनल फ्रंट के लिए आप लोगों के लिए सिक्स ऑफ कप्स रिवर्स का कार्ड है और ये कार्ड कहता है कि इस वीक आपको कोई पुराना बहुत याद आ रहा है। अब देखिए ये पुराना कोई भी हो सकता है, आपका कोई लव्ड वन हो सकता है, कुछ के लिए सिचुएशन हो सकती है, सर्कमस्टांसेस हो सकते हैं, कोई इवेंट हो सकता है, कोई गैदरिंग हो सकती है और कुछ के लिए हो सकता है कि पास से कोई इंसान, कोई सिचुएशन, कोई इवेंट आपकी करंट लाइफ में आ रहा है और कहीं you know इन्हीं सब चीज़ों को लेकर आप काफ़ी इमोशनल हो रहे हैं, काफ़ी सेंटिमेंटल हो रहे हैं। थोड़े से हो सकता है कि आप एक बहुत लविंग केयरिंग एनर्जीज में भी रह रहे हैं, यानी कि बहुत एक लव केयर भी अपने लव्ड वंस, क्लोज वंस या फिर किसी भी चीज़ के लिए महसूस कर रहे हैं। तो देखिए पर्सनल फ्रंट में मैं आपको यही कहूँगी कि अगर आप पास्ट में अटके हुए हैं तो पास्ट से आपने सिर्फ लर्निंग लेनी है, वहाँ पर अटकना नहीं है और आगे बढ़ना है, क्योंकि पास्ट का हमारी लाइफ में सिर्फ इतना ही काम होता है। अगर आप ओवर इमोशनल, ओवर सेंटिमेंटल किसी चीज़ को लेकर हो रहे हैं तो इसको भी आपने चेक करके करेक्ट करना है। मैं ये नहीं कह रही कि आप इमोशनल ना हों, देखिए हम ह्यूमन बींग्स हैं, इमोशंस ही हमें ह्यूमन बनाते हैं, पर जब हम ओवर इमोशनल हो जाते हैं, ओवर सेंटिमेंटल हो जाते हैं, या इनफैक्ट मैं कहूँगी कोई भी चीज़ लाइफ में चाहे अच्छी हो चाहे बुरी हो, जब वो ओवर हो जाती है तो हमें परेशान करती है। तो इस चीज़ का ख्याल रखें। तो देखिए अगर मैं ओवरऑल ही इस वीक की एनर्जीज देखूं, प्रोफेशनल फ्रंट में ओवर रिजिड फिक्सेटेड हो सकते हैं, पर्सनल फ्रंट में थोड़ा सा ओवर इमोशनल सेंटिमेंटल हो सकते हैं और दोनों ही चीज़ों में एक बैलेंस लाना आप लोगों के लिए इस वीक बहुत इंपॉर्टेंट है, क्योंकि अगर आप एक बैलेंस लेकर आए इस वीक को आप बहुत बेहतर करेंगे, क्योंकि देखिए दोनों ही नेगेटिव कार्ड्स नहीं हैं। In fact they are positive cards, they are good cards. Good तो खैर सारे ही कार्ड्स होते हैं, कहीं you know guidance दे रहे होते हैं, but you know they are positive cards. तो अगर आप इन चीज़ों का ख्याल रखते हैं इस वीक की एनर्जीज़ को आप बेहतर करेंगे, नहीं तो फिर थोड़ा बहुत परेशान हो सकते हैं। एंड इन जनरल या फिर गाइडेंस से आप लोगों के लिए चैलेंजिंग टाइम्स का कार्ड है। तो देखिए अगर आप इस कार्ड को देख पा रहे हैं तो जो फिगर है उन्होंने अपने सामने एक शील्ड रखी हुई है। तो कहीं ये कार्ड अपने आप को प्रोटेक्ट करने की बात करता है और चैलेंजिंग टाइम्स बहुत ही क्लियरली कहता है कि छोटे मोटे इश्यूज रह सकते हैं और हमने बहुत क्लियरली अभी देखा प्रोफेशनल फ्रंट में आप फिक्सेटेड हो रहे हैं, इसकी वजह से चैलेंजेस हो सकते हैं और पर्सनल फ्रंट में आप इमोशनल हो रहे हैं, इसकी वजह से चैलेंजेस हो सकते हैं। तो सिचुएशन सर्कमस्टांसेस सबके लिए डिफर करेंगे। जो भी सिचुएशन हो खुद को प्रोटेक्ट करें, अपने आप को नेगेटिव थॉट से, नेगेटिव इमोशन से, नेगेटिव बिलीफ सिस्टम से आप ज़रूर इस वीक प्रोटेक्ट करें। एंड Astrology से आप लोगों के लिए चिरॉन का कार्ड है। इसके हिसाब से all shades of green and yellow इस वीक आप लोगों के लिए लकी रहेंगे एंड सिग्निफिकेंट डे आप लोगों के लिए होगा वेडनेसडे। तो ये था Taurus आप लोगों के लिए कमिंग वीक का साप्ताहिक राशिफल। और नीचे मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएं कि ये कितना आपके साथ रेजोनेट किया, कितना आप कनेक्ट कर पाए। तो चलिए जेमिनीज आप लोगों के लिए देखेंगे कमिंग वीक क्या लेकर आ रहा है, क्या एनर्जीज हैं। तो प्रोफेशनल फ्रंट के लिए आप लोगों के लिए कार्ड है नाइट ऑफ सोर्ड्स और ये कार्ड कहता है कि इस वीक स्पेसिफिकली प्रोफेशनल फ्रंट में एक मूवमेंट, एक शिफ्ट रह सकती है और इनफैक्ट मैं कहूँगी बहुत स्पीड से, बहुत तेज़ी से या तो आप आगे बढ़ रहे हैं या फिर चीज़ें आगे बढ़ रही हैं, उनके साथ आप अपनी स्पीड को मैच कर रहे हैं। क्योंकि ये कार्ड मूवमेंट की बात करता है, कुछ के लिए लिटरली हो सकता है पीछे किसी भी चीज़ में अगर आप अटका हुआ महसूस कर रहे थे, स्टक महसूस कर रहे थे, तो सडनली अगेन बहुत स्पीड से आप उसमें से बाहर निकलते हुए दिख रहे हैं। कुछ के लिए हो सकता है कि आप हैरान हो जाएंगे कि इतनी जल्दी कैसे आप उस सिचुएशन में से, उस चीज़ में से बाहर निकल गए। क्योंकि देखिए मूवमेंट ट्रैवल को भी रिप्रेजेंट करती है, तो कुछ के लिए हो सकता है या तो आप ट्रैवल कर रहे हैं या फिर ट्रैवल करना चाह रहे हैं और देखिए ये सडन तरीके से एक मूवमेंट रहती हुई दिख रही है। कुछ के लिए लिटरली अगेन मैं कहूँगी हो सकता है कि सडनली आपका ट्रैवल का प्लान बन गया। ओवरऑल के लिए अपने गोल, अपने मकसद पे फोकस करते हुए आप आगे बढ़ रहे हैं और बहुत ज़बरदस्त इनफैक्ट एक फोकस रहता हुआ दिख रहा है। और जब भी भी ऐसी एनर्जीज़ में होते हैं अपने गोल, अपने मकसद को तो हम पा ही लेते हैं। लेकिन देखिए एक चीज़ का ख्याल रखें, अगर आपको लगे कि आपका कम्युनिकेशन बहुत ब्लंट, बहुत स्ट्रेट फॉरवर्ड हो रहा है, यहाँ तक कि सामने वालों को वो हर्ट कर रहा है, सामने वालों को बुरा लग रहा है, तो इसको ज़रूर चेक करके करेक्ट करें। मैं ये नहीं कह रही हूँ कि आप स्ट्रेट फॉरवर्ड होकर बातचीत ना करें, इनफैक्ट स्ट्रेट फॉरवर्ड तरीके से बात करना बहुत ही अच्छी बात होती है। लेकिन जब हम बहुत ही ब्लंट हो जाते हैं, थोड़ा सा एक टोंटिंग वे में बात करना शुरू कर देते हैं जहाँ पे सामने वाले को हर्ट हो रहा होता है, तो ज़रूर हमें चेक करके करेक्ट कर लेना चाहिए। एंड पर्सनल फ्रंट के लिए आप लोगों के लिए थ्री ऑफ वॉन्ड्स का कार्ड है।
तो देखिए प्रोफेशनल फ्रंट से एकदम से कंट्रास्ट आपके पर्सनल फ्रंट के एनर्जीज हैं, जहां प्रोफेशनल फ्रंट में एक स्पीड है, एक मूवमेंट है, एक तेज़ी है, वही पर्सनल फ्रंट में आपने पॉज लिया हुआ है, आप रुके हुए हैं। और देखिए इस पॉज लेने का, इस रुकने का सब जेमिनीज के लिए डिफरेंट रीज़न डिफरेंट रीज़न रहेगा। कुछ के लिए हो सकता है कि आप किसी चीज़ का वेट कर रहे हैं, किसी चीज़ का इंतज़ार कर रहे हैं। अब ये इंतज़ार भी सबके लिए डिफर करेगा। कुछ के लिए किसी फ़ोन कॉल, मैसेज, ईमेल का वेट कर रहे हैं। कुछ के लिए हो सकता है जो भी आप करना चाह रहे हैं उसके लिए राइट टाइमिंग का वेट कर रहे हैं। कुछ के लिए हो सकता है कि आप you know pause लेकर थोड़ा सा फ्यूचर के बारे में सोचना चाह रहे हैं, या फिर मैं कहूँगी फ्यूचर से रिलेटेड प्लानिंग करना चाह रहे हैं, लॉन्ग टर्म गोल्स पे आप ज़्यादा फोकस करना चाह रहे हैं या फिर कर रहे हैं। कुछ के लिए हो सकता है कि पीछे आपने बहुत एफर्ट किया और कहीं उसी के ही आउटकम, उसी के ही रिजल्ट का आप वेट कर रहे हैं। तो देखिए जो भी चीज़ें मेरे माइंड में आई मैंने आपको कहा। ओवरऑल के लिए ये कार्ड वेटिंग वाली एनर्जीज की बात करता है, किसी चीज़ के इंतज़ार करने की बात करता है और फ्यूचर या फिर लॉन्ग टर्म पे फोकस करने की बात करता है। तो देखिए ऑल एंड ऑल ये वीक ठीक ठाक रहता हुआ दिख रहा है, दोनों ही नेगेटिव कार्ड्स नहीं हैं। तो you know फिर से मैं कहूँगी ब्रॉडर लेवल पे चीज़ें ठीक रहती हुई दिख रही हैं। एंड इन जनरल या फिर गाइडेंस से आप लोगों के लिए जॉय एंड स्टेबिलिटी का कार्ड है। और देखिए अगर हम ओवरऑल या फिर इन जनरल के लिए इस कार्ड को देखें तो कहीं एक हैप्पीनेस, जॉय रहती हुई दिख रही है, किसी लेवल पे किसी तरीके से स्टेबिलिटी आती हुई दिख रही है। और अगर हम गाइडेंस के पॉइंट ऑफ व्यू से देखें तो ये कार्ड कहता है कि जो भी छोटी मोटी अच्छी खुशी वाली चीज़ें आपके पर्सनल या फिर प्रोफेशनल फ्रंट में चल रही हैं, आप उनको खूब अच्छे से इंजॉय करें। क्योंकि देखिए जब हम ऐसा करते हैं ना, हम फिर एक हैप्पीनेस वाली फ्रीक्वेंसी में वाइब्रेट करते हैं, यूनिवर्स से हम और ऐसी एनर्जीज अपनी लाइफ में अट्रैक्ट करते हैं। एंड आपकी कोशिश या फिर आपका फोकस यही होना चाहिए कि कैसे आपकी लाइफ में एक स्टेबिलिटी आए। एंड Astrology से आप लोगों के लिए पाइसेस साइन का कार्ड है। इसके हिसाब से ऑल शेड्स ऑफ येलो इस वीक आप लोगों के लिए लकी रहेंगे एंड सिग्निफिकेंट डे आप लोगों के लिए होगा थर्सडे। तो ये था जेमिनीज आप लोगों के लिए कमिंग वीक का साप्ताहिक राशिफल। और नीचे मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएं कि ये कितना आपके साथ रेजोनेट किया, कितना आप कनेक्ट कर पाए। तो चलिए कैंसेरियंस आप लोगों के लिए देखें कि कमिंग वीक क्या लेकर आ रहा है, क्या एनर्जीज हैं। तो प्रोफेशनल फ्रंट के लिए आप लोगों के लिए कार्ड है क्वीन ऑफ पेंटिकल्स रिवर्स। सबसे पहली चीज़ पेंटिकल्स का कार्ड रिवर्स है, इसका मतलब मनी, पैसा, फाइनेंशियल स्टेबिलिटी, फाइनेंशियल सिक्योरिटी से रिलेटेड या तो एक सोच चल रही है या फिर छोटे मोटे इश्यूज मसले रह रहे हैं। अब देखिए जनरल रीडिंग है, थोड़ा थोड़ा सबके लिए डिफर करेगा। कुछ के लिए सिंपली हो सकता है कि कैसे एक financial freedom, financial stability, security आपके प्रोफेशनल फ्रंट में आए।
आप उसके बारे में ज़्यादा सोच रहे हैं या फिर उससे रिलेटेड एक फ़िक्र, एक चिंता किसी लेवल पे आपके मन में रह रही है। अब देखिए यहाँ पर इस चीज़ को सुन के आपने परेशान नहीं होना है, because queen of pentacle is not a negative card. सिर्फ ये कार्ड रिवर्स है तो मैं आपको कह रही हूँ कि हो सकता है एक सोच आपके मन में चल रही है या फिर you know एक फ़िक्र रह रही है, और ये कुछ नेगेटिव नहीं होता है क्योंकि जब तक वो सोच नहीं रहेगी, जब तक वो फ़िक्र नहीं रहेगी, तब तक उस चीज़ को हम अचीव भी नहीं कर पाएंगे। क्योंकि जब हम बड़े कैजुअल हो जाते हैं, बड़े ही कंफर्टेबल हो जाते हैं, तब फिर हम एफर्ट नहीं करते हैं, तब फिर हम उस तरीके से एक्शन इनिशिएटिव्स नहीं लेते हैं। और कुछ के लिए हो सकता है लिटरली you know छोटे मोटे इश्यूज रह रहे हैं। अब ये भी सबके लिए डिफर करेंगे। कुछ के लिए सिंपली हो सकता है आपका ज़्यादा खर्चा हो रहा है, कुछ के लिए हो सकता है आपकी पेमेंट डिले हो रही है, कुछ के लिए हो सकता है जितना प्रॉफिट आप एक्सपेक्ट कर रहे थे आपको लग रहा है उतना नहीं मिलेगा। तो देखिए जो भी चीज़ें मेरे माइंड में आई मैंने कहा ये जनरल रीडिंग है, फिर से कहूँगी सबके लिए सिचुएशन सर्कमस्टांसेस डिफर करेंगे, लेकिन मनी पैसे से रिलेटेड, स्टेबिलिटी सिक्योरिटी से रिलेटेड, कंफर्ट से रिलेटेड एक सोच, एक कंसर्न रह रहा है या फिर छोटे मोटे इश्यूज रह रहे हैं। क्योंकि ये क्वीन का कार्ड है, कुछ के लिए हो सकता है कि कोई फीमेल है जिनके साथ छोटे मोटे इश्यूज रह रहे हैं। तो ऑल इन ऑल कुछ भी गलत खराब नहीं होता हुआ दिख रहा है, लेकिन यस बहुत कुछ ग्रेट भी नहीं रहता हुआ दिख रहा है। एंड पर्सनल फ्रंट के लिए आप लोगों के लिए किंग ऑफ कप्स का कार्ड है। तो देखिए प्रोफेशनल और पर्सनल फ्रंट की एनर्जीज एकदम से कंट्रास्ट रहती हुई दिख रही हैं। जहाँ पे प्रोफेशनल फ्रंट में आप बहुत प्रैक्टिकल, बहुत रियलिस्टिक या तो हो रहे हैं या फिर होना चाह रहे हैं, वहीं पर्सनल फ्रंट में आप काफ़ी इमोशनल, काफ़ी सेंटिमेंटल होते हुए दिख रहे हैं। रिलेशनशिप्स, लव, पीस, हार्मनी आप लोगों के लिए काफ़ी अहम रहता हुआ दिख रहा है। अब देखिए पर्सनल फ्रंट में भी सिचुएशन, सर्कमस्टांसेस इसी से ही रिलेटेड डिफर करेंगे। कुछ के लिए हो सकता है किसी लव्ड वन के साथ अगर कुछ इशू, कुछ मसला हुआ, आपका रिकन्सिलिएशन हो रहा है या फिर आप रिकन्सिलिएशन हो जाए इस पे फोकस कर रहे हैं। ओवरऑल के लिए फिर से कहूँगी एक पीस मेंटेन करने पे फोकस कर रहे हैं। किसी खास लव्ड वन के लिए एक लव केयर या तो आप महसूस कर रहे हैं या फिर किसी खास लव्ड वन की तरफ से एक लव केयर आपको मिल रही है, या फिर ओवरऑल ही जो भी आपके क्लोज वंस हैं, लव्ड वंस हैं, आप उनके साथ ज़्यादा इंटरेक्ट कर रहे हैं, ज़्यादा बातचीत कर रहे हैं, एक ईटिंग, ड्रिंकिंग, मेरी मेकिंग रहती हुई दिख रही है। तो all in all personal front से रिलेटेड ये वीक ठीक ठाक रहता हुआ दिख रहा है। फिर से कहूँगी लव, पीस, हार्मनी, रिलेशनशिप्स या तो रह रहे हैं या फिर इन पे फोकस रहता हुआ दिख रहा है। एंड इन जनरल या फिर गाइडेंस से आप लोगों के लिए मास्टर का कार्ड है और ये कार्ड कहता है अपने नेगेटिव इमोशंस, नेगेटिव फीलिंग्स या फिर किसी भी चीज़ को लेकर अगर थोड़ा सा भी ऑब्सेसिव, थोड़ा सा भी पॉजेसिव आप हो रहे हैं तो उसको मास्टर करने की बहुत बहुत ज़रूरत है या फिर उस पर आप ज़रूर फोकस करें, क्योंकि क्या होता है ना, जब इनिशियली ऐसी एनर्जीज़ होती हैं हमें इस चीज़ का एहसास नहीं होता है कि ये जब बड़ी हो जाएंगी या फिर ज़्यादा हो जाएंगी तो हमें किस लेवल तक परेशान कर सकती हैं। कहते हैं कि stitch in time saves nine, या कि अगर यानी कि अगर आपने स्टार्टिंग में ही किसी चीज़ को डील कर लिया, ठीक कर लिया, तो फिर और ज़्यादा उसको बिगड़ने से आप बचा लेंगे। और इस चीज़ का ख्याल रखें, कोई भी चीज़ ओवर ना करें। और इनफैक्ट मैं कहूँगी अगर किसी भी तरीके की एक नेगेटिव सेल्फ टॉक आप पाएँ खुद के साथ, या फिर एक नेगेटिव इमोशन फीलिंग पाएँ, या फिर किसी भी चीज़ को लेकर हल्का सा भी ऑब्सेसिव आप होते हुए पाएँ, तो तुरंत उस चीज़ को चेक करके करेक्ट करें। एंड Astrology से आप लोगों के लिए एरीज साइन का कार्ड है। इसके हिसाब से all shades of red, maroon, rust इस वीक आप लोगों के लिए लकी रहेंगे। एंड सिग्निफिकेंट डे आप लोगों के लिए होगा ट्यूसडे। तो ये था कैंसेरियंस आप लोगों के लिए कमिंग वीक का साप्ताहिक राशिफल। और नीचे मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएं कि ये कितना आपके साथ रेजोनेट किया, कितना आप कनेक्ट कर पाए। तो चलिए लियोज आप लोगों के लिए देखें कि कमिंग वीक क्या लेकर आ रहा है, क्या एनर्जीज हैं। तो प्रोफेशनल फ्रंट के लिए आप लोगों के लिए कार्ड है टू ऑफ वॉन्ड्स रिवर्स, और ये कार्ड कहता है कि इस वीक स्पेसिफिकली प्रोफेशनल फ्रंट में कहीं जो भी काम आप कर रहे हैं या फिर जो भी हो रहा है उसको लेकर उतना कॉन्फिडेंट आप नहीं महसूस कर रहे हैं। अब देखिए इसके लिए सब लियोस के लिए डिफरेंट रीजंस रहेंगे। कुछ के लिए हो सकता है कि जो भी लोग आपके साथ काम करते हैं, आपके लिए काम करते हैं, आपके और उनके गोल्स अलाइन नहीं हैं, कहीं उनकी तरफ से वो एक सपोर्ट, वो एक कोऑपरेशन आपको नहीं मिल रहा है। और कुछ के लिए हो सकता है कि जैसे अभी मैंने आपको बताया कि you know आप अंदर से ही एक कॉन्फिडेंस नहीं महसूस कर रहे हैं और इसी वजह से कहीं आप चीज़ों को नेक्स्ट लेवल पर लेकर जाना चाह रहे हैं, नहीं लेकर जा पा रहे हैं। आप you know अपने प्रोफेशनल फ्रंट में अपने वर्क को एक्सपैंड करना चाह रहे हैं, नहीं कर पा रहे हैं। कुछ के लिए हो सकता है इंटरनेशनल मार्केट एक्सप्लोर करना चाह रहे हैं, नहीं कर पा रहे हैं। तो यहाँ पे देखिए आपके लिए कार्ड की तरफ से यही एक गाइडेंस है कि सबसे पहली चीज़, जो भी लोग आपके साथ काम करते हैं उनके साथ अपने गोल्स अलाइन करें, जो भी इश्यूज मसले हैं उनको रिजॉल्व करें। क्योंकि देखिए जब एक खिटपिट खिटपिट या फिर किसी भी लेवल पे कोल्ड वॉर या फिर किसी भी तरीके की किसी भी लेवल पे इस तरीके की एनर्जीज होती हैं, तब वो एक ग्रोथ, वो प्रोग्रेस हमारे प्रोफेशनल फ्रंट में या फिर लाइफ के किसी भी एरिया में नहीं हो पाती है। तो इन चीज़ों को अगर आप ठीक करते हैं, इन चीज़ों पे वर्क करते हैं, तो वो एक कॉन्फिडेंस जो आप नहीं महसूस कर रहे हैं उसको आप गेन कर पाएंगे, अपने प्रोफेशनल फ्रंट में आप चीज़ों को एक्सपैंड कर पाएंगे, नेक्स्ट लेवल पर लेकर जा पाएंगे। और अगर इन पे वर्क नहीं किया तो थोड़े से परेशान हो सकते हैं। और कुछ के लिए लिटरली हो सकता है कि कोई न्यूज़, फ़ोन कॉल, ईमेल आपको मिल रहा है जो थोड़ा सा आपको डिस्टर्ब कर रहा है।
एंड पर्सनल फ्रंट के लिए आप लोगों के लिए नाइन ऑफ सोर्ड्स रिवर्स का कार्ड है। और देखिए ये कार्ड तो लिटरली या फिर बहुत क्लियरली फिक्र चिंता की बात करता है, कहीं किसी चीज़ को लेकर एक स्ट्रेस टेंशन भी लेने की बात करता है। अब देखिए मैंने ये बिल्कुल भी नहीं कहा कि कुछ ख़राब आपके पर्सनल फ्रंट में हो रहा है, क्योंकि फ़िक्र चिंता का कभी-कभी या मोस्ट ऑफ द टाइम्स जो चीज़ें हमारी लाइफ में ठीक नहीं चल रही हैं उनके साथ कोई you know connection नहीं होता है। कितनी बारी जो लोग लाइफ में बड़ा इंजॉय कर रहे हैं या फिर कंफर्ट है, लग्जरी है, बाकी भी सारी चीज़ें अच्छी हैं, उनसे आप पूछेंगे तो वो आपको बता देंगे कि कितनी उनकी लाइफ में प्रॉब्लम्स हैं, यानी कि वो कितने दुखी हैं। और कई बारी जो बड़े नॉर्मल सी लाइफ जी रहे होते हैं, कोई बहुत एक मनी पैसा भी उनके पास नहीं होता है या फिर और भी इश्यूज मसले होते हैं, उनसे आप पूछेंगे तो वो बोलेंगे मज़े में है, बहुत अच्छी लाइफ है। तो देखिए फिर से कहूँगी, जब कोई चीज़ ठीक नहीं चल रही होती है हमारी लाइफ में या एक्सटर्नल फ्रंट में हमारे हिसाब से चीज़ें नहीं हो रही होती हैं, उनको हम अपने इंटरनल फ्रंट में कैसे परसीव करते हैं या फिर हमारी सेल्फ टॉक क्या रहती है, वही डिसाइड करता है कि हम कितने परेशान होंगे, कितना you know हम बुरा फील करेंगे। तो ऑल इन ऑल देखिए हो सकता है छोटी-मोटी चीज़ें आपके हिसाब से नहीं चल रही हैं, क्योंकि ये Weekly रीडिंग है, बहुत बड़ी कोई चीज़ ओवरऑल के लिए नहीं होगी, इक्का दुक्का लोगों की बात अलग है। तो जो भी चीज़ आपके हिसाब से नहीं चल रही है उसको लेकर आप इतना ओवर थिंक कर रहे हैं, इतना ज़्यादा आप नेगेटिव फ्रेम ऑफ माइंड में रह रहे हैं कि एक टेंशन स्ट्रेस क्रिएट हो रहा है। तो यहाँ पे देखिए कार्ड्स की तरफ से आपके लिए यही गाइडेंस होगी कि जो भी एक्सटर्नल फ्रंट में आपको बॉदर कर रहा है, अगर आप उसको चेंज कर सकते हैं, आप अपनी तरफ से कुछ कर सकते हैं उसको ठीक करने के लिए, तो अपना हंड्रेड परसेंट दे दें। लेकिन अगर आपको लगता है कि भाई आप इस चीज़ को नहीं बदल सकते हैं, आप इस चीज़ को नहीं चेंज कर सकते हैं, तो उसको सरेंडर कर लें, एक्सेप्ट कर लें। एंड यकीन मानिए जब आप उसके लिए एक एक्सेप्टेंस लेकर आएंगे, आप कहीं चीज़ों को बेटर करेंगे और जो एक नेगेटिव फ्रेम ऑफ माइंड वाली एनर्जीज़ हैं उनको भी आप ओवरकम करेंगे। और देखिए जब आप इस चीज़ पे वर्क करेंगे, आप बेटर फ्रीक्वेंसी में वाइब्रेट करेंगे और जो भी चीज़ें आपको बॉदर कर रही हैं उनको भी किसी लेवल पे आप ठीक करेंगे। और अगर ऐसा नहीं किया तो फिर आप काफ़ी परेशान हो सकते हैं। एंड इन जनरल या फिर गाइडेंस से आप लोगों के लिए चूज़ योर बैटल्स का कार्ड है। तो देखिए जो मैंने अभी आपको कहा वही ये कार्ड भी कहता है। छोटे मोटे चैलेंजेस, छोटे मोटे इश्यूज रह सकते हैं और अगर आप डर गए, घबरा गए, आपने गिव अप कर दिया, आपने करेजियसली उनको नहीं डील किया, तो फिर आप परेशान होंगे। और यहाँ पे चूज़ योर बैटल्स वाइजली का कार्ड यही कहता है कि अपफ्रंट होकर चीज़ों को डील करें, विल पावर रखें, डिटर्मिनेशन रखें, किसी चीज़ से घबराएं ना, बहुत ही बोल्डली, करेजियसली, अगेन मैं कहूँगी हर चीज़ का सामना करें। ऐसा करेंगे तो आपको सक्सेस मिलेगी, विक्ट्री मिलेगी। जो चीज़ें आपको बॉदर कर रही हैं उनको भी आप अपनी लाइफ से हटा पाएंगे। लेकिन अगर आपने इन्हीं एनर्जीज़ में नहीं रहे तो फिर, फिर से कहूँगी परेशान होंगे, तो इस चीज़ का ख्याल रखें।
एंड Astrology से आप लोगों के लिए नेपच्यून का कार्ड है और इसके हिसाब से all shades of green and blue इस वीक आप लोगों के लिए लकी रहेंगे एंड सिग्निफिकेंट डे आप लोगों के लिए होगा थर्सडे। तो ये था लियोज आप लोगों के लिए कमिंग वीक का साप्ताहिक राशिफल। और नीचे मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएं कि ये कितना आपके साथ रेजोनेट किया, कितना आप कनेक्ट कर पाए। तो चलिए वर्गोस आप लोगों के लिए देखें कि कमिंग वीक क्या लेकर आ रहा है, क्या एनर्जीज हैं। तो प्रोफेशनल फ्रंट के लिए आप लोगों के लिए कार्ड है किंग ऑफ सोर्ड्स रिवर्स और ये कार्ड कहता है कि इस वीक स्पेसिफिकली प्रोफेशनल फ्रंट में या तो एक पावर पोजीशन अथॉरिटी आप चाह रहे हैं या फिर आपको मिल रही है, या किसी अथॉरिटेटिव फिगर के साथ छोटे मोटे इश्यूज, छोटे मोटे मसले रह रहे हैं, ज़्यादा इंटरेक्शंस, ज़्यादा बातचीत रह रही है। और देखिए अगर पावर पोजीशन अथॉरिटी आपको मिल भी रही है तो मैनेज करने में थोड़ा सा डिफ़िकल्टी हो सकती है, या फिर अगर आप चाह रहे हैं तो उसको मिलने में भी, यानी कि पावर पोजीशन अथॉरिटी मिलने में भी छोटे मोटे इश्यूज मसले रह सकते हैं, क्योंकि यहाँ पर आप लोगों के लिए किंग ऑफ सोर्ड्स का कार्ड रिवर्स है। और अगर कार्ड की तरफ से एडवाइस आप लोगों के लिए देखें तो किंग ऑफ सोर्ड्स का कार्ड आपको यही मैसेज देता है कि जितना आप लॉजिकली चीज़ों को डील करेंगे, जितना आप माइंड से चीज़ों को डील करेंगे, एक फाइटिंग स्पिरिट रखेंगे, माइंड में क्लियर रहेंगे, क्लैरिटी रखेंगे, सॉर्टेड होंगे, उतना ही इस वीक की एनर्जीज़ को आप बेहतर करेंगे। अगर आप थोड़ा सा भी इमोशनल हो गए, अगर आप थोड़ा सा भी ऑर्गेनाइज तरीके से चीज़ों को नहीं डील करेंगे तो फिर आप थोड़े से परेशान हो सकते हैं। एंड पर्सनल फ्रंट के लिए आप लोगों के लिए सेवन ऑफ पेंटिकल्स का कार्ड है और ये कार्ड कहता है कि इस वीक पर्सनल फ्रंट में आप थोड़ा सा पॉज ले रहे हैं। और देखिए पॉज लेने के लिए सब वर्गोस के लिए डिफरेंट रीजंस रहेंगे, लेकिन कार्ड के हिसाब से देखें तो हो सकता है आप future course of action decide करना चाह रहे हैं, कोई डिसीजन, कोई चॉइस आपको लेनी है उसके बारे में आप सोच रहे हैं और इसी से ही रिलेटेड बहुत ज़्यादा एक एनालिसिस आपके मन में चल रहा है। कुछ के लिए हो सकता है आप थोड़ा सा पीछे मुड़कर देख रहे हैं कि भाई क्या आपने किया जिससे कि आपको एक पॉजिटिव रिजल्ट मिला, क्या किया जिससे कि आप परेशान हुए, और इन्हीं सब चीज़ों को मद्देनज़र रखते हुए, यानी कि अपने माइंड में रखते हुए आप future course of action decide करना चाह रहे हैं। यानी कि आपको ऐसे लग सकता है कि बहुत सेफ सिक्योर हो के आपने एक्शन इनिशिएटिव्स लेने हैं, आपने इम्पल्सिव नहीं होना है, आपने जल्दबाजी नहीं करनी है, अच्छे से चीज़ों को समझेंगे पहले और फिर आगे के लिए डिसाइड करेंगे कि आपको क्या करना चाहिए। आपको जो आप कर रहे हैं वैसे ही आगे बढ़ते जाना चाहिए, राइट टर्न लेना चाहिए, लेफ्ट टर्न लेना चाहिए, यू टर्न लेना चाहिए। तो इन्हीं सब चीज़ों को लेकर एक सोच, एक प्लानिंग इस वीक स्पेसिफिकली पर्सनल फ्रंट में आप लोगों के लिए रहती हुई दिख रही है। तो बहुत ज़्यादा आप चीज़ों में इन्वॉल्व होते हुए नहीं दिख रहे हैं, या फिर अगर हो भी रहे हैं तो मन में एक प्लानिंग, एक सोच इन्हीं सब चीज़ों से रिलेटेड फिर से मैं कहूँगी रहती हुई दिख रही है। एंड इन जनरल या फिर गाइडेंस से आप लोगों के लिए फ्लो का कार्ड है। तो देखिए पर्सनल फ्रंट में हमने देखा कि आपने थोड़ा सा पॉज लिया हुआ है और प्रोफेशनल फ्रंट में भी किंग ऑफ सोर्ड्स का कार्ड कहीं you know बहुत एक उस तरीके से एक्टिव एनर्जीज की बात नहीं करता है। और यहाँ पे गाइडेंस का कार्ड कहता है just go with the flow, यानी कि किसी भी चीज़ के लिए रुके ना, किसी भी चीज़ के लिए एक्स्ट्रा एफर्ट ना करें। जो चीज़ आपकी लाइफ में आ रही है या फिर आपके सामने आ रही है उसको आप इग्नोर ना करें। तो फिर से कहूँगी जितना आप फ्लो में रहेंगे, जितना आप एक्शन इनिशिएटिव्स लेंगे, जितना आप एक मूवमेंट रखेंगे, उतना ही इस वीक की एनर्जीज़ को आप बेहतर करेंगे। तो किसी भी चीज़ को लेकर आप रिजिड फिक्सेटेड ना हो, किसी भी चीज़ को लेकर आप बहुत ज़्यादा you know again मैं कहूँगी पॉज ना लें, रुके ना। एंड Astrology से आप लोगों के लिए द सन का कार्ड है। इसके हिसाब से ऑल शेड्स ऑफ येलो इस वीक आप लोगों के लिए लकी रहेंगे एंड सिग्निफिकेंट डे आप लोगों के लिए होगा संडे। तो ये था वर्गोज आप लोगों के लिए कमिंग वीक का साप्ताहिक राशिफल। और नीचे मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएं कि ये कितना आपके साथ रेजोनेट किया, कितना आप कनेक्ट कर पाए। तो चलिए लिब्राज आप लोगों के लिए देखेंगे कमिंग वीक क्या लेकर आ रहा है, क्या एनर्जीज हैं। तो प्रोफेशनल फ्रंट के लिए आप लोगों के लिए कार्ड है फोर ऑफ कप्स और ये कार्ड कहता है कि इस वीक स्पेसिफिकली प्रोफेशनल फ्रंट में कहीं एंथुजियाज्म, एक्साइटमेंट मिसिंग रहता हुआ दिख रहा है और इसके लिए सब लिब्रास के लिए डिफरेंट रीजंस रहेंगे। लेकिन कहीं ये कार्ड कहता है कि एक बोर्डम, एक मोनोटनस सी एनर्जीज रह सकती हैं। और देखिए इसका मतलब ये नहीं है कि आपके प्रोफेशनल फ्रंट में कुछ ख़राब हो रहा है। इनफैक्ट ये कार्ड कहता है कि आपके आसपास सब कुछ ठीक ठाक है, लेकिन कोई भी चीज़ आपको वो हैप्पीनेस, जॉय नहीं दे पा रही है, कोई भी चीज़ कहीं एक एंथुजियाज्म, एक्साइटमेंट नहीं ला पा रही है। और ऐसे में बहुत बहुत इंपॉर्टेंट होता है लिब्रास कि आप कुछ तो ऐसा करें जिससे कि एक मोटिवेशन अपने गोल, अपने मकसद के लिए आपके मन में आए। क्योंकि देखिए जब बहुत टाइम तक हम ऐसी एनर्जीज़ में रहते हैं तो हम इतना डीप इन्हीं एनर्जीज़ में चले जाते हैं कि खुद को बाहर निकालना मुश्किल हो जाता है। तो अभी-अभी अगर आपने ऐसा महसूस करना शुरू किया है या फिर काफ़ी टाइम से ऐसा महसूस कर रहे हैं, दोनों ही सिनेरियो में कॉन्शियस एफर्ट के साथ आपने कुछ तो करना है जिससे कि अपने गोल, अपने मकसद के लिए आप मोटिवेटेड फील करें, एक एंथुजियाज्म, एक्साइटमेंट आए। एंड पर्सनल फ्रंट के लिए आप लोगों के लिए फाइव ऑफ सोर्ड्स रिवर्स का कार्ड है और ये कार्ड कहता है कि एक अनफेयर एनर्जीज, किसी लेवल पे किसी तरीके से एक इनजस्टिस पर्सनल फ्रंट में आप महसूस कर रहे हैं। अब देखिए यहाँ पर भी सबके लिए डिफरेंट रीजंस रहेंगे <clears throat> क्योंकि ये जनरल रीडिंग है, लेकिन ये कार्ड कहता है कि इस वीक बहुत ज़्यादा आपको लग सकता है कि भाई जो आप डिज़र्व करते थे वो आपको नहीं मिल रहा है, ये आपके साथ फेयर नहीं हो रहा है। और कुछ के लिए सर्कमस्टांसेस, सिचुएशंस की वजह से आपको ऐसा लग सकता है, कुछ के लिए किसी खास इंसान की तरफ से आपको ऐसी एनर्जीज फील हो सकती हैं, यानी कि आपने किसी के लिए बहुत ज़्यादा किया, आउट ऑफ the way जाके किया, आप उनके साथ उनसे कुछ एक्सपेक्ट कर रहे थे और उनकी तरफ से वैसा एक रिस्पॉन्स आपको नहीं मिल रहा है। तो देखिए, जो भी मेरे माइंड में आ रहा है मैं आपको कह रही हूँ, ब्रॉडर लेवल के लिए एक अनफेयर एनर्जीज आप महसूस कर सकते हैं, किसी लेवल पे एक इनजस्टिस महसूस कर सकते हैं। और देखिए, इस चीज़ को लेकर आप परेशान ना हो, क्योंकि ये Weekly रीडिंग है, बहुत कुछ बड़ा नहीं होगा, छोटी मोटी चीज़ें ही रहेंगी जो आपको बॉदर कर रही हैं या फिर जिनकी तरफ से आपको एक अनफेयर एनर्जीज महसूस हो रही हैं। और देखिए, ऐसे में आप अगर एक पैसिव एनर्जीज मेंटेन करते हैं, आप बहुत हाई एक्सपेक्टेशन किसी भी इंसान से, किसी भी सिचुएशन से नहीं रखते हैं, तो फिर आप बेटर फील करते हैं। और अगर आप हाई एक्सपेक्टेशंस रखेंगे या फिर बहुत ज़्यादा किसी भी डिबेट में, किसी भी कॉन्फ्लिक्ट में खुद को इन्वॉल्व करेंगे, तो कहीं और ज़्यादा आप परेशान होंगे। तो इस चीज़ का ख्याल इस वीक ज़रूर रखें। एंड इन जनरल या फिर गाइडेंस से आप लोगों के लिए सिंपली लव का कार्ड है। बहुत ही क्लियर मैसेज है, बहुत ही लविंगली, बहुत ही कंपैशनेटली आप चीज़ों को डील करें। जो भी आपके लव्ड वंस हैं उनसे आप डिस्कस करें, कोई भी चीज़ अगर आपको बुरी लग रही है उनसे आप कनेक्ट करें और उनके साथ आप फिर से मैं कहूँगी ज़्यादा टाइम स्पेंड करें। ये भी आपको हेल्प करेगा इन्हीं एनर्जी से बाहर निकलने के लिए, क्योंकि देखिए प्रोफेशनल फ्रंट में हमने देखा कि बहुत डीमोटिवेटेड महसूस कर रहे हैं, कहीं एक बोर्डम, कहीं एक मोनोटनस एनर्जीज़ हैं और पर्सनल फ्रंट में एक अनफेयर एनर्जीज़ आप महसूस कर रहे हैं। ऐसे में फिर से कहूँगी जो आपके बहुत ख़ास हैं, जिनके ऊपर आपको बहुत ट्रस्ट है, उनके साथ आप टाइम स्पेंड करते हैं, अपनी फीलिंग्स शेयर करते हैं, तो आपका एक वेंट आउट होगा और आप बेटर फील करेंगे। एंड Astrology से आप लोगों के लिए एक्वेरियस साइन का कार्ड है। इसके हिसाब से all shades of indigo blue इस वीक आप लोगों के लिए लकी रहेंगे एंड सिग्निफिकेंट डे आप लोगों के लिए होगा सैटरडे। तो ये था लिब्राज आप लोगों के लिए कमिंग वीक का साप्ताहिक राशिफल। और नीचे मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएं कि ये कितना आपके साथ रेजोनेट किया, कितना आप कनेक्ट कर पाए। तो चलिए स्कॉर्पियोस आप लोगों के लिए देखेंगे कमिंग वीक क्या लेकर आ रहा है, क्या एनर्जीज हैं। तो प्रोफेशनल फ्रंट के लिए आप लोगों के लिए कार्ड है टू ऑफ कप्स और ये कार्ड कहता है कि इस वीक स्पेसिफिकली प्रोफेशनल फ्रंट में जो और प्रोफेशनल्स आपके प्रोफेशन से कनेक्टेड हैं या फिर जो लोग आपके साथ काम करते हैं, आपके लिए काम करते हैं, आप उनसे कनेक्ट करना चाह रहे हैं, उनसे आपकी ज़्यादा इंटरेक्शंस हो रही हैं, ज़्यादा आपकी बातचीत हो रही है। क्योंकि देखिए टू ऑफ कप्स का कार्ड कहीं ओवरऑल के लिए रिलेशनशिप्स को रिप्रेजेंट करता है और कहीं देखिए एक फ़न मज़ा मस्ती भी होती हुई दिख रही है। जो भी काम आप कर रहे हैं एक सेटिस्फेक्शन, हैप्पीनेस, जॉय मिलती हुई दिख रही है। और अगर किसी की हेल्प, किसी की कोऑपरेशन आपको चाहिए तो आपको मिलता हुआ दिख रहा है। इनफैक्ट अगर आपके प्रोफेशनल फ्रंट में किसी और को आपकी हेल्प चाहिए, आपका सपोर्ट चाहिए, तो वो भी आप देते हुए दिख रहे हैं, क्योंकि टू ऑफ कप्स का कार्ड कहीं कोऑपरेटिव और सपोर्टिव एनर्जीज को भी रिप्रेजेंट करता है। तो ऑल इन ऑल देखिए लोगों के साथ आप ज़्यादा कनेक्ट कर रहे हैं या फिर जो रिलेशनशिप्स हैं आपके वर्क फ्रंट में उन पे आप ज़्यादा फोकस कर रहे हैं। एंड कहीं इन द प्रोसेस हो सकता है ईटिंग ड्रिंकिंग मेरी मेकिंग भी हो रही हो। होता है ना कभी क्लाइंट के साथ हम मीटिंग करते हैं, किसी रेस्टोरेंट में करते हैं तो साथ में डिनर भी हो जाता है या लंच भी हो जाता है, तो इस तरीके की एनर्जीज भी रहती हुई दिख रही हैं। आपकी मीटिंग्स इस वीक रह सकती हैं। तो ओवरऑल ये वीक प्रोफेशनल फ्रंट के लिए अच्छा रहता हुआ दिख रहा है और सोर्स ऑफ हैप्पीनेस कहीं मनी, पैसा, टैंजिबल मटेरियलिस्टिक चीज़ें नहीं रहती हुई दिख रही हैं। कनेक्शंस, रिलेशनशिप्स ज़्यादा रहते हुए दिख रहे हैं। मैं ये नहीं कह रही हूँ कि मनी पैसे से रिलेटेड आपको गेन या फ़ायदा नहीं होगा, हो भी सकता है, नहीं भी हो सकता है, लेकिन कहीं वो आपकी सोर्स ऑफ हैप्पीनेस, वो आपका सोर्स ऑफ जॉय नहीं रहता हुआ दिख रहा है। अगेन आपकी source of happiness, joy, connections, relationships work front में रहते हुए दिख रहे हैं। एंड पर्सनल फ्रंट के लिए आप लोगों के लिए टेन ऑफ सोर्ड्स रिवर्स का कार्ड है और ये कार्ड कहता है कि कोई चीज़ या तो एंड हो रही है या फिर आप एंड करना चाह रहे हैं। और देखिए जब कोई चीज़ एंड होती है तो नई बिगनिंग तो होती ही होती है, तो कहीं इस तरीके की एनर्जीज रहती हुई दिख रही हैं। ये एंडिंग बिगनिंग हो सकता है आपके लिए बहुत डिफ़िकल्ट रही हो या फिर डिफ़िकल्ट रह रही है, क्योंकि देखिए सोर्ड्स कहीं ना कहीं पेन या फिर किसी ना किसी लेवल पे तकलीफ़ को भी रिप्रेजेंट करते हैं। अब इस चीज़ को सुन के परेशान नहीं होना है क्योंकि ये आपकी Weekly रीडिंग है, आपकी पूरी लाइफ की रीडिंग नहीं है। Weekly रीडिंग में छोटी मोटी चीज़ें होती हैं, लेकिन जो भी एंडिंग बिगनिंग हो रही है, अगेन मैं कहूँगी थोड़ी सी डिफ़िकल्ट या तो पीछे आपके लिए रही या फिर इस वीक रहती हुई दिख रही है। और कहीं जो भी नई बिगनिंग हो रही है आप उसको welcome करना चाह रहे हैं, पुरानी चीज़ों को let go करते हुए दिख रहे हैं। और यही देखिए एक तरीका भी होता है आगे बढ़ने के लिए, जब तक हम पुरानी चीज़ें जो हमें सर्व नहीं कर रही हैं उनको let go नहीं करते हैं, जो नई चीज़ें हमारी लाइफ में आने के लिए उतावली हैं, आना चाहती हैं, उनको welcome नहीं करते हैं, तब तक एक ग्रोथ प्रोग्रेस भी हम अपनी लाइफ में नहीं ला पाते हैं। तो इस तरीके की एनर्जीज रह रही हैं, क्योंकि ये जनरल रीडिंग है, ये एंडिंग बिगनिंग सब स्कॉर्पियोज के लिए डिफर करेगी। कुछ के लिए कोई कनेक्शन हो सकता है, कोई रिलेशनशिप हो सकता है, कुछ के लिए जगह हो सकती है। और देखिए जो भी दो चीज़ें मेरे माइंड में आई, मैंने कहा सबके लिए थोड़ा थोड़ा डिफर करेगा। पर्सनल फ्रंट देखें, पर्सनल फ्रंट देखें तो न्यूट्रल रहता हुआ दिख रहा है, प्रोफेशनल फ्रंट ठीक ठाक या फिर बढ़िया रहता हुआ दिख रहा है। एंड इन जनरल या फिर गाइडेंस से आप लोगों के लिए रीच आउट का कार्ड है। बहुत क्लियर मैसेज है आपके लिए कि जो भी आप चाहते हैं आप उसके लिए राइट पर्सन को रीच आउट करें। कितनी बारी होता है ना कि हम थोड़ा सा हेसिटेट करते हैं या फिर हम इस डायरेक्शन में इतना एक्शन इनिशिएटिव नहीं लेते हैं। तो यहाँ पे देखिए क्लियर आप लोगों के लिए मैसेज है, रीच आउट। जो भी चाहते हैं उसके लिए जो भी एक्शन इनिशिएटिव्स रिक्वायर्ड हैं वो लें। जो इंसान आपको हेल्प कर सकता है आप उनसे कनेक्ट करें। जिस इंसान से आप कनेक्ट करना चाहते हैं उनके साथ आप रीच आउट करें।
एंड Astrology से आप लोगों के लिए Taurus साइन का कार्ड है। इसके हिसाब से all shades of green yellow इस वीक आप लोगों के लिए लकी रहेंगे एंड सिग्निफिकेंट डे आप लोगों के लिए होगा फ्राइडे। तो ये था स्कॉर्पियोस आप लोगों के लिए कमिंग वीक का साप्ताहिक राशिफल। और नीचे मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएं कि ये कितना आपके साथ रेजोनेट किया, कितना आप कनेक्ट कर पाए। तो चलिए सेजिटेरियस आप लोगों के लिए देखें कि कमिंग वीक क्या लेकर आ रहा है, क्या एनर्जीज हैं। तो प्रोफेशनल फ्रंट के लिए आप लोगों के लिए कार्ड है डेथ रिवर्स और ये कार्ड कहता है कि इस वीक स्पेसिफिकली प्रोफेशनल फ्रंट में किसी लेवल पे किसी तरीके की एंडिंग बिगनिंग या तो हो रही है या फिर आप चाह रहे हैं। अब देखिए ये एंडिंग बिगनिंग सबके लिए डिफर करेगी क्योंकि ये जनरल रीडिंग है। कुछ के लिए सिंपली हो सकता है कि आप नए तरीके से चीज़ों को करना चाह रहे हैं, यानी कि पुराने काम करने के तरीके को एंड करना चाह रहे हैं। कुछ के लिए हो सकता है जो भी आपका थॉट प्रोसेस है, बिलीफ सिस्टम है, उसको आप एंड करके नए तरीके से, अगेन मैं कहूँगी, या नए थॉट प्रोसेस से चीज़ों को करना चाह रहे हैं। कुछ के लिए टीम हो सकती है, कुछ के लिए प्रोजेक्ट हो सकता है, कुछ के लिए जगह हो सकती है, कुछ के लिए जॉब हो सकती है। अगेन कोई भी चीज़ हो सकती है। और कहीं ये एंडिंग बिगनिंग इतनी आसान नहीं रह रही है क्योंकि यहाँ पे डेथ रिवर्स का कार्ड है। आप इतना ज़्यादा पुरानी चीज़ों के साथ एक अटैचमेंट महसूस कर रहे हैं या फिर क्लिंग कर रहे हैं कि आप उनको let go नहीं कर पा रहे हैं और जो नई चीज़ें आपकी लाइफ में आने के लिए रेडी हैं आप उनको welcome नहीं कर पा रहे हैं। और देखिए एक चीज़ मैं आपको बता दूं सेजिटेरियस, जब तक पुरानी चीज़ें जो आपको सर्व नहीं कर रही हैं आप उनको let go नहीं करेंगे और नई चीज़ों को welcome नहीं करेंगे, एक ग्रोथ एक प्रोग्रेस आपकी लाइफ में आ ही नहीं सकती। तो इस चीज़ का ख्याल रखें क्योंकि अगर इस चीज़ पे आपने वर्क नहीं किया तो ये वीक आप लोगों के लिए थोड़ा सा डिफिकल्ट रह सकता है। और अगर आप एक एक्सेप्टेंस मोड में रहे, सरेंडर मोड में रहे, और फिर से कहूँगी जो चीज़ें सर्व नहीं कर रही हैं उनको let go किया, जो नई चीज़ें आने के लिए रेडी हैं उनको welcome किया, तो ये वीक आपका बहुत अच्छा रहेगा। एंड पर्सनल फ्रंट के लिए आप लोगों के लिए एट ऑफ वॉन्ड्स का कार्ड है। ये कार्ड कहीं स्पीड की बात करता है, मूवमेंट की बात करता है, आगे बढ़ने की बात करता है। इनफैक्ट मैं कहूँगी बहुत तेज़ी से आगे बढ़ने की बात करता है। और पर्सनल फ्रंट में कुछ ऐसी सी एनर्जीज रहती हुई दिख रही हैं। पीछे किसी भी तरीके का एक स्टक एनर्जीज आप महसूस कर रहे थे, अटका हुआ महसूस कर रहे थे, इस वीक उसमें से बाहर निकलते हुए दिख रहे हैं। कोई काम अगर आपके इनकम्प्लीट है तो इस वीक आपको ऐसा लग सकता है कि भाई इनको कंप्लीट करके फिर आगे की सोचेंगे, तो उनको कंप्लीट करने पे फोकस करते हुए दिख रहे हैं। कुछ के लिए हो सकता है आप ट्रैवल करना चाह रहे हैं या फिर ट्रैवल से रिलेटेड प्लानिंग चल रही है। और देखिए ओवरऑल के लिए फिर से कहूँगी काफ़ी एक मूवमेंट रहती हुई दिख रही है। अगर आप आउट ऑफ द सिटी नहीं भी जा रहे हैं तो विद इन द सिटी आपकी काफ़ी ट्रैवल रह सकती है, एक जगह से दूसरी जगह पे जा रहे हैं। तो नटशेल में देखिए ये वीक पर्सनल फ्रंट के लिए काफ़ी अच्छा रहता हुआ दिख रहा है। एक ग्रोथ एक प्रोग्रेस होती हुई दिख रही है, या फिर कैसे एक ग्रोथ एक प्रोग्रेस आए आप उस पर फोकस कर रहे हैं। एंड इन जनरल या फिर गाइडेंस से आप लोगों के लिए कार्ड है विन और लूज़।
और ये कार्ड कहता है कि इस वीक ओवरऑल ही या फिर स्पेसिफिकली प्रोफेशनल फ्रंट में आपके मन में फीलिंग आ सकती है कि भाई जो आप डिज़र्व करते हैं ना वो आपको नहीं मिल रहा है, आपके साथ चीज़ें फेयर नहीं हो रही हैं। और देखिए कोई कोई लाइफ का फेज़ होता है जहाँ पे हमारे हिसाब से चीज़ें नहीं हो रही होती हैं और ऐसे थॉट्स आना नॉर्मल होता है, लेकिन जब हम इन थॉट्स को चेक करके करेक्ट नहीं करते हैं तब एक नेगेटिव एनर्जी में हम जाते हैं, यानी कि हमारे अंदर बहुत एक नेगेटिव सेल्फ टॉक चलनी शुरू हो जाती है और फिर हम बहुत परेशान होते हैं। तो इस वीक खास कर ख्याल रखें कि नेगेटिव सेल्फ टॉक आपके मन में ना चले, क्योंकि देखिए हमें हमेशा ही इस चीज़ का ख्याल रखना चाहिए, लेकिन जब हम राइट फ्रेम ऑफ माइंड में नहीं होते हैं तो और ज़्यादा इम्पॉर्टेंट हो जाता है कि हम इस नेगेटिव एनर्जी को चेक करके करेक्ट करें। ऐसा अगर आपने किया तो इस वीक की एनर्जीज़ को बेहतर करेंगे, नहीं तो फिर थोड़ा सा परेशान हो सकते हैं और ये खास कर आपके प्रोफेशनल फ्रंट के लिए ज़्यादा रहता हुआ दिख रहा है। एंड Astrology से आप लोगों के लिए जुपिटर ग्रह का कार्ड है, इसके हिसाब से ऑल शेड्स ऑफ येलो इस वीक आप लोगों के लिए लकी रहेंगे एंड सिग्निफिकेंट डे आप लोगों के लिए होगा थर्सडे। तो ये था सेजिटेरियस आप लोगों के लिए कमिंग वीक का साप्ताहिक राशिफल। और नीचे मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएं कि ये कितना आपके साथ रेजोनेट किया, कितना आप कनेक्ट कर पाए। तो चलिए कैप्रिकॉर्न्स आप लोगों के लिए देखेंगे कमिंग वीक क्या लेकर आ रहा है, क्या एनर्जीज हैं। तो प्रोफेशनल फ्रंट के लिए आप लोगों के लिए कार्ड है द हेरोफेंट रिवर्स, और ये कार्ड कहता है कि इस वीक स्पेसिफिकली प्रोफेशनल फ्रंट में या तो किसी खास चीज़ को लेकर या फिर ओवरऑल ही आप ओवर रिजिड, ओवर फिक्सेटेड हो रहे हैं, एक ज़िद आपने पकड़ी हुई है, आप कहीं किसी चीज़ पे अड़े हुए हैं या फिर पीछे आपकी ऐसी एनर्जीज थी और इस वीक आपको ऐसे लग रहा है कि बस बहुत हो गया। ऐसी एनर्जीज में रहे तो वो ग्रोथ, वो प्रोग्रेस नहीं ला पाएंगे, थोड़ा सा तो फ्लेक्सिबल होना पड़ेगा। और अगर ऐसा आप सोच रहे हैं तो बिल्कुल सही सोच रहे हैं, क्योंकि जब तक हम ओवर रिजिड होते हैं तब तक हम अपने और ऑप्शंस, अपनी और चॉइसेस को नहीं देख पाते हैं। जैसे ही हम फ्लेक्सिबल होते हैं बहुत सारे नए नए दरवाजे हमारे लिए खुलते हैं। तो देखिए इस चीज़ का ख्याल रखें। और दूसरी बात ये कार्ड कहता है कि आप बहुत सेफ सिक्योर होकर चीज़ों को करना चाह रहे हैं, आप किसी भी तरीके का रिस्क नहीं लेना चाह रहे हैं और शायद इसीलिए ट्राइड एंड टेस्टेड तरीकों से ही आप चीज़ों को डील कर रहे हैं, which is again a very good thing. But in the process आपको लगे कि आप जो भी नए नए आइडियाज़ हैं उनको नहीं एक्सप्लोर कर रहे हैं, इनोवेटिव अप्रोच नहीं रख रहे हैं, तो इस चीज़ को भी ज़रूर चेक करके करेक्ट करें। कुछ के लिए ये भी हो सकता है कि जो भी बड़े हैं आपके प्रोफेशनल फ्रंट में, अथॉरिटेटिव फिगर हैं, एल्डरली लोग हैं, उनके साथ छोटे-मोटे आपके डिफरेंस ऑफ ओपिनियन हो रहा है। एंड पर्सनल फ्रंट के लिए आप लोगों के लिए थ्री ऑफ कप्स रिवर्स का कार्ड है और ये कार्ड कहता है कि पर्सनल फ्रंट में किसी भी तरीके की सेलिब्रेशन, गेट टुगेदर, रीयूनियन या तो हो रहा है या फिर आप चाह रहे हैं और इसी से ही रिलेटेड छोटे-मोटे इश्यूज, मसले भी रह रहे हैं।
अब देखिए ये सबके लिए डिफ़र करेगा क्योंकि ये जनरल रीडिंग है। कुछ के लिए सिंपली हो सकता है कि कोई गैदरिंग में आपके किसी लव्ड वन के साथ छोटा मोटा इशू हो गया, डिफरेंस ऑफ ओपिनियन हो गया, उनको आपकी बात बुरी लगी, आपको उनकी बात बुरी लग गई। कुछ के लिए हो सकता है कोई सेलिब्रेशन, गेट टुगेदर, रीयूनियन आप प्लान कर रहे हैं, उससे रिलेटेड छोटे मोटे इशूज़ हो रहे हैं। कुछ के लिए हो सकता है आपको ऐसे लग रहा है कि भाई इतना ज़्यादा सोशलाइजिंग इस वीक हो रही है कि आप अपने खाने पीने का रूटीन नहीं मेंटेन कर पा रहे हैं, ओवर ईटिंग हो रही है, ओवर ड्रिंकिंग हो रही है, क्योंकि ये कार्ड कहीं ईटिंग, ड्रिंकिंग, मेरी मेकिंग की भी बात करता है। तो जो भी चीज़ें मेरे माइंड में आई मैंने कहा, कहीं इस तरीके की एनर्जीज रह रही हैं। फिर से कहूँगी किसी भी लेवल पे सेलिब्रेशन हो सकती है, गेट टुगेदर, रियूनियन हो सकता है और इसी से ही रिलेटेड छोटे मोटे इश्यूज, मसले भी रहते हुए दिख रहे हैं। एंड इन जनरल यहाँ पर गाइडेंस से जस्ट ब्रीथ का कार्ड है और ये कार्ड कहता है कि थोड़ा सा चिल करें, थोड़ा सा आराम करें, बहुत ज़्यादा एग्जर्ट ना करें, बहुत ज़्यादा किसी भी चीज़ में अपने आप को ना इन्वॉल्व करें जिससे कि आप थकें या फिर you know exhausted हों। अगेन थोड़ा रिलैक्स करना इस वीक बहुत इंपॉर्टेंट है। एंड Astrology से आप लोगों के लिए विस्ता का कार्ड है। इसके हिसाब से all shades of yellow and orange इस वीक आप लोगों के लिए लकी रहेंगे एंड सिग्निफिकेंट डेज आप लोगों के लिए होंगे थर्सडे एंड संडे। तो ये था कैप्रिकॉन्स आप लोगों के लिए कमिंग वीक का साप्ताहिक राशिफल। और नीचे मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएं कि ये कितना आपके साथ रेजोनेट किया, कितना आप कनेक्ट कर पाए। तो चलिए एक्वेरियस आप लोगों के लिए देखेंगे कमिंग वीक क्या लेकर आ रहा है, क्या एनर्जीज हैं। तो प्रोफेशनल फ्रंट के लिए आप लोगों के लिए कार्ड है टेन ऑफ वॉन्ड्स रिवर्स और ये कार्ड कहता है कि या तो इस वीक किसी चीज़ को लेकर ओवर एक प्रेशर, ओवर एक बर्डन आप महसूस कर रहे हैं, या फिर पीछे ऐसी एनर्जीज थी और इस वीक आपको ऐसे लग रहा है कि भाई कुछ तो करें और ख़ुद को इन एनर्जीज में से बाहर निकालें। अब देखिए रीज़न सब एक्वेरियस के लिए डिफर करेगा क्योंकि ये जनरल रीडिंग है, लेकिन टेन ऑफ वॉन्ड्स के हिसाब से हो सकता है आपने बहुत सारी रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ अपने ऊपर ली हुई हैं, आप अपना तो काम कर ही रहे हैं, आप और लोगों का भी काम कर रहे हैं, आप शायद लोगों को ना नहीं कह पा रहे हैं। और देखिए इसके अलावा और भी रीजंस हो सकते हैं, लेकिन ब्रॉडर लेवल के लिए या फिर जो भी रीज़न है उसके अगर आप डीप जाएंगे तो यही एक रीज़न आपको दिखेगा। तो यहाँ पर जो भी रीज़न हो मैं आपको यही कहूँगी कि बहुत बहुत इंपॉर्टेंट है आप इन एनर्जीज़ में से खुद को बाहर निकालें, क्योंकि क्या होता है ना कि जितना हम कर सकते हैं अपने आप को स्ट्रेच, उतना ही स्ट्रेच करें तो ठीक रहता है, उससे ज़्यादा करते हैं तो फिर इसका असर फिजिकल बॉडी पे आता है जो उस टाइम हम नहीं देख पाते हैं। जब बाद में हमें इस चीज़ का एहसास होता है तो बहुत लेट हो चुका होता है। अब देखिए सिर्फ इसी वीक की एनर्जीज़ हैं, और आप ऑलरेडी कोशिश कर रहे हैं अपने आप को इसमें से बाहर निकालने की, तो बहुत अच्छी बात है, लेकिन बहुत टाइम से अगर ऐसा चल रहा है और आप इसके बारे में सोच भी नहीं रहे हैं तो एक चीज़ का ख्याल रखें, रबर बैंड को जब हम थोड़ा स्ट्रेच करते हैं ना तो ठीक रहता है, लेकिन जब हम उसको ज़रूरत से ज़्यादा स्ट्रेच करते हैं तो फिर वो टूट जाता है। तो इस तरीके से अपना ख्याल रखें, थोड़ा सा रिलैक्स करें, थोड़ा सा चिल करें, थोड़ा सा अपने प्रेशर बर्डन को ऑफलोड करें, उतना ही करें जितना आप कर सकते हैं। एंड पर्सनल फ्रंट के लिए आप लोगों के लिए किंग ऑफ वॉन्ड्स का कार्ड है और ये कार्ड कहता है कि पर्सनल फ्रंट में किसी चीज़ को लेकर या फिर ओवरऑल ही बहुत एक एंथुजियाज्म, बहुत एक एक्साइटमेंट रहती हुई दिख रही है और बहुत करेजसली, बहुत बोल्डली जो भी आप चाहते हैं उसके लिए एक्शन इनिशिएटिव्स लेते हुए दिख रहे हैं। इस वीक आप डर नहीं रहे हैं, घबरा नहीं रहे हैं। अगेन मैं कहूँगी बहुत बोल्ड, बहुत courageous decisions, choices, action initiatives जो भी चाहते हैं उसके लिए लेते हुए दिख रहे हैं। क्योंकि यहाँ पे किंग का कार्ड है, कुछ के लिए हो सकता है कि कोई मेल फिगर हैं जिनकी ऐसी एनर्जीज हैं और उनकी वजह से आप भी बहुत मोटिवेटेड फील कर रहे हैं, या फिर you know इनकी तरफ से काफ़ी एक सपोर्ट, काफ़ी एक कोऑपरेशन आपके लिए रह रही है। एंड इन जनरल या फिर गाइडेंस से आप लोगों के लिए ब्लॉसम का कार्ड है और ये कार्ड कहता है कि इस वीक थोड़ा सा एक रिफ्रेश बटन होता है ना कंप्यूटर में, उसको अपनी लाइफ में दबा लें। यानी कि जो भी चीज़ें आपको सर्व नहीं कर रही हैं, परेशान कर रही हैं, उनको आप let go करें, या फिर नए सिरे से कैसे आप इन चीज़ों को कर सकते हैं जिससे कि एक हैप्पीनेस, एक जॉय आपकी लाइफ में आए, उसके ऊपर आप फोकस करें। और देखिए पर्सनल फ्रंट में तो कहीं इस तरीके की एनर्जीज रहती हुई दिख रही हैं क्योंकि आप बहुत मोटिवेटेड रहते हुए दिख रहे हैं। एंड प्रोफेशनल फ्रंट में थोड़ा सा आपको इस चीज़ के ऊपर वर्क करने की ज़रूरत है। एंड Astrology से आप लोगों के लिए कैप्रिकॉन साइन का कार्ड है। इसके हिसाब से all shades of blue indigo इस वीक आप लोगों के लिए लकी रहेंगे एंड सिग्निफिकेंट डे आप लोगों के लिए होगा सैटरडे। तो ये था एक्वेरियस आप लोगों के लिए कमिंग वीक का साप्ताहिक राशिफल। और नीचे मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएं कि ये कितना आपके साथ रेजोनेट किया, कितना आप कनेक्ट कर पाए। तो चलिए पाइसेस आप लोगों के लिए देखें कि कमिंग वीक क्या लेकर आ रहा है, क्या एनर्जीज हैं। तो प्रोफेशनल फ्रंट के लिए आप लोगों के लिए कार्ड है द वर्ल्ड रिवर्स. और द वर्ल्ड रिवर्स के कार्ड को लिटरली देखें तो आउट ऑफ द कंट्री से रिलेटेड किसी चीज़ की, किसी एक्टिविटी के होने की बात करता है। क्योंकि इस वीक ये कार्ड आप लोगों के लिए रिवर्स है तो इन्हीं सब चीज़ों से रिलेटेड छोटे मोटे इश्यूज, छोटे मोटे मसले भी रह सकते हैं। क्योंकि ये जनरल रीडिंग है, थोड़ा थोड़ा सबके लिए डिफर करेगा। कुछ के लिए हो सकता है आप out of the country travel करना चाह रहे हैं, आपके ट्रैवल प्लान्स डिले हो रहे हैं, या फिर से इसी से ही रिलेटेड कुछ ना कुछ इश्यूज रह रहे हैं। होता है ना, वीज़ा से रिलेटेड प्रॉब्लम्स आ जाती हैं या फिर और भी जो इस तरीके के इश्यूज होते हैं। और ये कार्ड कहीं you know किसी एक फेज़ की, किसी एक चीज़ के कंप्लीट होने की भी बात करता है। तो हो सकता है कि किसी चीज़ पे बहुत टाइम से काम कर रहे हैं या फिर अदरवाइज़ भी किसी चीज़ को कंप्लीट करके, एंड करके नए सिरे से चीज़ों को शुरू करना चाह रहे हैं और इससे रिलेटेड भी अगेन इश्यूज, मसले रहते हुए दिख रहे हैं। आप उस तरीके से चीज़ों को एंड नहीं कर पा रहे हैं, कंप्लीट नहीं कर पा रहे हैं, नए तरीके से चीज़ों को शुरू नहीं कर पा रहे हैं। तो देखिए ये लाइफ है, कोई कोई हफ्ता ऐसा भी होता है जहाँ पे जैसे हम चाहते हैं, जिस तरीके से हम चीज़ों को कंप्लीट करना चाहते हैं नहीं हो पाती हैं, और जब हम इसी चीज़ को लेकर बहुत ज़्यादा क्रिप करते हैं तो परेशान होते हैं और इस चीज़ को लेकर एक एक्सेप्टेंस रखते हैं तो फिर कहीं you know हम बहुत पॉजिटिवली चीज़ों को डील कर पाते हैं। तो कहीं इस तरीके की एनर्जीज इस वीक स्पेसिफिकली आपके प्रोफेशनल फ्रंट में रहती हुई दिख रही हैं। और कुछ के लिए हो सकता है कि जो एक अप्रिसिएशन, जो एक रिकग्निशन आप चाहते हैं या डिज़र्व करते हैं अपने कोलीग से, जो भी लोग आपके साथ काम करते हैं, वो एक रिकग्निशन, वो एक you know appreciation आपको नहीं मिल रही है। एंड पर्सनल फ्रंट के लिए आप लोगों के लिए सेवन ऑफ वॉन्ड्स रिवर्स का कार्ड है और ये कार्ड कहता है कि जो भी पर्सनल फ्रंट में आप कर रहे हैं, कहीं छोटे मोटे अगेन चैलेंजेस रहते हुए दिख रहे हैं, छोटे मोटे इश्यूज रहते हुए दिख रहे हैं और कहीं बहुत करेजियसली, बहुत बोल्डली आप इन चैलेंजेस को डील नहीं कर पा रहे हैं या नहीं कर रहे हैं, कहीं आप किसी लेवल पे गिव अप करते हुए दिख रहे हैं। और देखिए ये कार्ड जहां एक तरफ चैलेंजेस की बात करता है, वहीं ये कार्ड दूसरी तरफ कहीं विक्ट्री और सक्सेस को भी रिप्रेजेंट करता है। नटशेल में इस कार्ड का मतलब आप लोगों के लिए यही है कि जो भी आप चाहते हैं डेफिनेटली आप उसको अचीव कर पाएंगे, बट शर्त ये है कि आप हिम्मत ना हारें, आप बहुत करेजियसली, बहुत बोल्डली चीज़ों को डील करें, आप गिव अप ना करें, क्योंकि अगर आपने will power determination रखी, बहुत करेजियसली, बहुत बोल्डली चीज़ों को डील किया तो आपको डेफिनेटली सक्सेस मिलेगी। और अगर आप थोड़ा सा भी हार मान गए या फिर थोड़ा सा भी आपने गिव अप किया तो फिर आप अपने मकसद, अपने गोल को नहीं अचीव कर पाएंगे। एंड इन जनरल या फिर गाइडेंस है आप लोगों के लिए लव का कार्ड है और बहुत क्लियर मैसेज है कि हर चीज़ को बहुत ही लविंगली, बहुत ही कंपैशनेटली डील करें। कभी-कभी होता है ना, हम चीज़ों को लेकर बहुत एग्रेसिव हो जाते हैं और गुस्से में आ जाते हैं और उस तरीके से जब हम चीज़ों को डील करते हैं तो फिर हम अपने गोल, अपने मकसद को और परे करते हैं। एट टाइम्स you know ऐसी एनर्जीज चाहिए भी होती हैं, लेकिन इस वीक ऐसी एनर्जीज आप ना रखें क्योंकि आप लोगों के लिए गाइडेंस के लिए लव का कार्ड है। एंड Astrology से आप लोगों के लिए प्लूटो का कार्ड है। इसके हिसाब से all shades of yellow, all shades of orange इस वीक आप लोगों के लिए लकी रहेंगे। एंड सिग्निफिकेंट डेज आप लोगों के लिए होंगे संडे एंड थर्सडे। तो ये था पाइसेस आप लोगों के लिए कमिंग वीक का साप्ताहिक राशिफल। और नीचे मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएं कि ये कितना आपके साथ रेजोनेट किया, कितना आप कनेक्ट कर पाए।